दोस्तों, कुछ लोग अपने दिन की शुरुआत गुनगुना नींबू पानी के साथ करते हैं, तो वही कुछ लोग गर्म पानी का सेवन करके खुद को तरोताजा बनाते हैं। कुछ लोगों की आदत होती है कि गर्म चाय के साथ अपने दिन की शुरुआत करते हैं, तो वही कुछ लोग फलों के जूस से अपने शरीर को हाइड्रेट रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सब विकल्पों के साथ साथ आपके पास और एक विकल्प भी मौजूद है? जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कि खाली पेट नारियल पानी पीने की। खाली पेट नारियल पानी का सेवन सेहत को कई तरीके से फायदा पहुंचा सकता है। बता दें कि नारियल पानी में कई तरह के न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं, जैसे protein, fibre, calcium, iron, magnesium, sodium, zinc और विटामिन बी सिक्स आदि न्यूट्रिएंट्स पाया जाता है, जो सेहत को कई समस्याओं से दूर रखते हैं। ऐसे में इसका खाली पेट सेवन करना सेहत के लिए बेहद ही उपयोगी साबित हो सकता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि खाली पेट नारियल पानी का सेवन करने से सेहत को क्या-क्या फायदा हो सकता है और साथ ही कुछ जरूरी सावधानी और नुकसान के बारे में भी आप जान पाएंगे। वैसे तो नारियल पानी का सेवन आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सही समय पर पीने से इसका फायदा डबल हो जाते हैं। सुबह उठते ही खाली पेट नारियल पानी का सेवन करने से इससे कई फायदे मिल सकते हैं, क्योंकि नारियल पानी में लॉरिक एसिड पाया जाता है, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ ही मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं के लिए भी नारियल पानी का सेवन काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसे डिहाइड्रेशन और कब्ज की समस्या से भी छुटकारा मिलता है और वजन कम करने में भी मदद करता है। साथ ही प्रेगनेंसी में होने वाली दिक्कतें जैसे मॉर्निंग सिकनेस और हार्टबर्न की समस्या भी दूर होती है। नारियल पानी को बेस्ट नेचुरल ड्रिंक माना जाता है। ये बॉडी को हाइड्रेट रखने और वर्कआउट या एक्सरसाइज करने के बाद खोए हुए इलेक्ट्रोलाइट्स को रिस्टोर करने में मदद करता है। सुबह सुबह नारियल पानी पीने से थकावट से लड़ने में मदद मिलती है और साथ ही ये एनर्जी को बूस्ट करने के लिए काफी सही माना जाता है। खाना खाने से पहले अगर आप नारियल पानी पीते हैं तो इससे ओवर ईटिंग से बचा जा सकता है। नारियल पानी का सेवन करने से डाइजेशन सही रहता है, साथ ही इससे खाना खाने के बाद होने वाली ब्लॉटिंग आदि से बचा जा सकता है। नारियल पानी पीने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और डाइजेशन प्रोसेस में भी काफी इंप्रूव होता है। रात में सोने से पहले नारियल पानी का सेवन करने से स्ट्रेस लेवल काफी कम होता है और दिमाग शांत रहता है। रात में सोते समय अगर आप नारियल पानी पीते हैं तो शरीर के सभी विषाक्त पदार्थ यूरिन के जरिए बाहर निकल जाते हैं, जिससे Urinary Tract Infection और किडनी से जुड़ी समस्याओं से बचा जा सकता है। विशेष करके अगर आपको किडनी स्टोन की शिकायत है तो आपका हर रोज खाली पेट नारियल पानी का सेवन करना चाहिए। इससे किडनी स्टोन की समस्या काफी हद तक ठीक होने में मदद मिलती है। इसके अलावा सुबह सुबह नारियल पानी का सेवन करना स्किन के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। इसके सेवन से त्वचा पर ग्लो आता है, साथ ही चेहरे पर पिंपल्स, काली दाग और एक्जिमा जैसे स्किन की समस्याओं से छुटकारा मिलता है। अब आइए जानते हैं कि खाली पेट नारियल पानी पीने से क्या क्या नुकसान हो सकता है। यदि आप खाली पेट नारियल का पानी अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो इससे आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बता दें कि नारियल पानी के अंदर पोटेशियम मौजूद होते हैं, ऐसे में इसकी अधिकता से किडनी की समस्या हो सकती है। इसके अलावा नारियल पानी में ग्लूकोज मौजूद होते हैं, ऐसे में इसकी अधिकता शरीर में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा भी सकती है। इसीलिए अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं तो आप इसे सोच समझकर जरूर पिए। तो दोस्तों, हमारे आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको हमारे ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और हमें कमेंट में जरूर लिखें कि आपको हमारे वीडियो कैसा लगा और साथ में वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।